Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पे। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे अब थूक जिहाद के बाद आ चुका है मूत जिहाद, जिसपे आप देखेंगे बात करेंगे भारत की दो बहादुर और शिक्षित महिलाएं। एक तरफ आप देखेंगे मशहूर पत्रकार Anju Pankaj जी को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी इसी टॉपिक पे बात करने के लिए भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार नाज़िया जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार, हर हर महादेव, वंदे मातरम, भारत माता की जय।
भारत माता की जय हो। नाज़िया जी, कभी थूक जिहाद, कभी लव जिहाद, कभी लैंड जिहाद, अब तो एक नया जिहाद आ गया है। एक दिन पहले गाजियाबाद में जूस के अंदर यूरिन मिलाकर पिलाया जा रहा था। ये, ये क्या हो क्या रहा है? ये एक तबका ऐसा करता क्यों है?
अंजू जी, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि हमारे इस्लाम के हिसाब से, हमारे अल कुरान के हिसाब से, हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिसाब से और हमारे जितने भी प्रॉफिट गुजरे हैं जिनको हमने अल कुरान में पढ़ा है, उनके हिसाब से पाकी और सफाई आधा ईमान है मुसलमानों का। हमारे अल कुरान के हिसाब से, हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिसाब से, बी पीस अपॉन हिम, गंदगी, गलत हरकतें, गुनाह, ये सारी चीजों की पाबंदियां बहुत खूबसूरत तरीके से लगाई गई हैं
हम्म।
हम मुसलमानों के ऊपर। हम मुसलमानों को यहां तक बताया गया है कि आप किसी का अपनी बातों से दिल तक नहीं दुखा सकते हैं,
हम्म।
ठीक है। तो ये कौन से मुसलमान हैं जो लव जिहाद, लैंड जिहाद, गला रेतो जिहाद, अ, झूठ बोलो जिहाद, रेप करो जिहाद, मोलेस्टेशन करो जिहाद, ये करते हैं? गज़वाए हिंद, ये कौन लोग हैं?
हम्म।
ये कौन से मुसलमान हैं? क्या ये प्रॉफिट मोहम्मद को फॉलो करते हैं? क्या ये प्रॉफिट मोहम्मद के सुन्नत रसूल को फॉलो करते हैं? क्या ये अल्लाह तबारक ताला को फॉलो करते हैं? क्या ये अल कुरान को फॉलो करते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। और जब इनके सामने कोई मुकम्मल मुसलमान, कोई मुकम्मल इस्लाम वाला, कोई मुकम्मल सुन्नत रसूल का फॉलोअर इनके सामने आता है और इन, इनके सारे हिजाब खोलता है, तो ये उसका भी गला रेतने की कोशिश करते हैं इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर।
लोगों को आज से भारत में बेवकूफ नहीं बनाया जा रहा है। अठहत्तर साल साल में हम पहुंच चुके हैं और अठहत्तर साल से ये जिहादी तालिबानी टेररिज्म क्रिमिनल माइंडेड मुसलमानों ने सबको बेवकूफ बनाया है और इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर अपनी गुनाह को, अपनी बेहूदगी को, अपनी बदतमीजी को, अपनी अश्लीलता को ढकने की कोशिश की है और इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर अपने सारे सारे गुनाह को और अपने सारे क्राइम को और अपनी सारी आवारगी और बदतमीजी को लोगों के सामने रखा है ये कह करके कि मेरा इस्लाम खतरे में आ जाएगा। ठीक है, अब कोई मुसलमान मोहम्मद खैबर या मोहम्मद अवेस रेप करता है तो क्या आपने कभी देखा कि मुसलमानों का एक काफिला उटंगे पैजामे वाला और लंबे कुर्ते वाला और जालीदार टोपी वाला और दाढ़ी वाला और लुंगी वाला और और बुरखे वाली और हिजाब वाली एक काफिला निकलता है कि हम इस मुसलमान को अपने इस्लाम में नहीं रहने देंगे, हम इसको बॉयकॉट करेंगे और सोशली भी बॉयकॉट करेंगे और इस्लामिक भी बॉयकॉट करेंगे क्योंकि इसने बलात्कार किया है और रेप की सजा इस्लामिक पनिशमेंट के हिसाब से बहुत गंदी है, सजाए मौत है।
हम्म।
पहले उसका औजार काटो, फिर एक मजलिस लगाओ और उस मजलिस में सारे लाखों लोग उस पर पत्थर मारेंगे और उस वक्त तक पत्थर मारेंगे जब तक उसकी सांस निकल ना जाए। ये है रेप की सजा हमारे इस्लाम में। तो उस हिसाब से मेरा अल कुरान और मेरा सुन्नत रसूल तो बहुत खूबसूरत है भाई कि वो बलात्कारियों को बिल्कुल मौत की सजा सुना रहा है।
हम्म।
तो वो कौन से मुसलमान भारत में हैं जो बलात्कारियों की शादी में बनारसी साड़ी पहन करके जाती हैं?
बिल्कुल।
वो कौन से मुसलमान हैं जो मुसलमान बलात्कारियों के शादी में बिरयानी खाने के लिए अपने जवान बेटे बेटियों को लेकर के जाते हैं? इसका मतलब है कि वो मुसलमान नहीं है। और देखिए अब आती है दूसरी बात, मैं तो अल कुरान मानने वाली हूँ, मैं हदीस नहीं मानती हूँ, मैं शरिया नहीं मानती हूँ क्योंकि वो ब्रिटिश के साथ जिन्ना ने बैठ करके बनाया है। तो मैं ना मैं ना मैं जिन्ना को मानती हूँ ना मैं ब्रिटिश को मानती हूँ। मैं पाकिस्तान पर भी थूकती हूँ, मैं जिन्ना के मुंह पर भी थूकती हूँ और मैं ब्रिटिश और ब्रिटिश के कानून पर भी के भी मुंह पर थूकती हूँ। हाँ, मेरी नजर में अगर इज्जत है तो अल कुरान की है, वो मेरे सरमत्थे हमेशा रहा है और रहेगा, मेरे मरते दम तक रहेगा। सही अल बुखारी के आप 5686 में जाइएगा, जिसमें ये लिखा हुआ है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है ऊंट का दूध और ऊंट का मूत सुसु हलाल।
हम्म। हम्म।
तो आप पियो ना, हलाल है तो आप पियो, कोई दिक्कत नहीं है। आ, लेकिन आप किसी को जूस में मिला करके अपना सुसु दे रहे हो तो आप बोर्ड लगाओ ना, जैसे पतंजलि, पतंजलि के बहुत सारे एड आते हैं जो नेशनल न्यूज पर भी आ, चैनल्स पर भी आते हैं और आ, हम टीवी सीरियल देखते हैं या फिल्म हॉल में जाते हैं तो भी पतंजलि का एड आता है जिसमें ये बताया जाता है कि शुद्ध गौमूत्र उन चीजों में मिला हुआ है।
हुँ।
टू बी वेरी फ्रैंक, मैं बहुत फ्रैंक बात करूंगी आपके साथ, पर वो बताता है पतंजलि कि भाई इन इन प्रोडक्ट में गाय का शुद्ध मूत्र मिला हुआ है, वो बताता है।
बिल्कुल। हुँ।
अब जिस समुदाय को, जिस मजहब को, जिस कास्ट को, जिस रिलीजन को पतंजलि की चीजें नहीं लेनी है वो नहीं लेगा। जैसे हम कभी नहीं लेते हैं पतंजलि की चीजें, हम कभी पतंजलि शोरूम में हम कभी जाते भी नहीं है, पतंजलि के आउटलेट में हम कभी जाते भी नहीं है।
बिल्कुल। हुँ।
तो उसी तरीके से आप भी बताओ, एक एक टैग लगाओ ना, एक साइन बोर्ड लगाओ ना कि फलाना मुसलमान के जूस की दुकान में उसका ही मूत मिला करके जूस मिलेगा, लगा तो क्या दिक्कत है इसमें? तो कोई दिक्कत नहीं है भाई। पतंजलि एक बहुत बड़ा ब्रांड है। और जब
पर नाज़िया जी, आप सही कह रही हैं कि लिखो, लेकिन आप सोचिए वो गोमूत्र है, ठीक है? वो इसलिए कि गाय हिंदुओं के लिए बहुत पवित्र है। हाँ, गोमूत्र है वो और वो लिखा जाता है। यहाँ तो इंसान का वो अपना मूत्र जूस में डालकर पिला रहा है। आप सोचिए, चलिए वो अपनी दुकान में जूस में अगर ऊँट का मूत्र भी पिला रहा है तो उसपे लिख दे, लेकिन वो तो अपना पिला रहा है। आप सोचिए कितनी मतलब घटिया हरकत है ये।
नहीं, मैं वही बता रही हूँ आपको कि इतना बड़ा ब्रांड जब अपनी सच्चाई बता रहा है तो एक समुदाय, एक मजहब अगर चाह रहा है तो वो बैकफुट ले ले रहा है, भाई नहीं जाएगा।
हुँ।
अब जैसे मैं जब फॉरेन कंट्री विजिट करती हूँ तो मैं खोजती हूँ कि कोई पंजाबी ढाबा वगैरह अगर मिल जाए, क्योंकि फॉरेन कंट्रीज में पोर्क वगैरह बहुत ज्यादा होता है, तो मैं पंजाबी ढाबा वगैरह ढूंढती हूँ, या फिर मैं वेजिटेरियन का कुछ ढूंढती हूँ कि मैं वहां बैठ करके खा लूँ।
हुँ।
तो सेम उसी तरीके से जब मैं मुस्लिम कंट्रीज विजिट करती हूँ, जैसे मैंने अबू धाबी बहुत बार विजिट किया है, मैंने दुबई बहुत बार विजिट किया है, तो मैं प्रॉपर मुस्लिम रेस्टोरेंट में नहीं जाती हूँ क्योंकि वो गौ का मूत्र का कंसेप्ट मैंने हदीस में पढ़ा हुआ है, तो मैं नहीं जाती हूँ।
हुँ, हुँ। हुँ।
मैं वहां पर भी वेजिटेरियन ढूंढती हूँ या पंजाबी ढाबा ढूंढती हूँ या किसी गुजराती का ढाबा ढूंढती हूँ, रेस्टोरेंट ढूंढती हूँ, मैं वहां चले जाती
गौ के मूत्र का अ, हदीस में आपने पढ़ा है या ऊँट के मूत्र का?
हूँ। हाँ, ऊंट के मूत्र का, जो हदीस का है।
हाँ। अब
तो इसलिए मैं मुस्लिम कंट्रीज में जब मैं जाती हूँ तो मैं प्रॉपर मुसलमानों के रेस्टोरेंट में नहीं जाती हूँ, क्योंकि ये मुस्लिम कंट्रीज तो इसी को फॉलो कर, कर रहा होगा ना। हालांकि जैसे अरब है, तुर्किस्तान है, अफगानिस्तान है, तो ये लोग शरिया लॉ नहीं या हदीस को नहीं फॉलो करते, ये लोग डायरेक्ट सुन्नत रसूल को फॉलो करते हैं और अल कुरान को फॉलो करते हैं।
हुँ। हुँ।
तो अल कुरान में ये ये ऊंट के मूत्र की कहीं पर बात नहीं है, ये सही अल बुखारी में है।
हुँ।
अब सही अल बुखारी कौन कौन फॉलो करता है? पाकिस्तान फॉलो करता है।
एकदम प्रॉपर तरीके से पाकिस्तान फॉलो करता है, तो भाई पाकिस्तान तो हमारा कभी जाना मेरा होगा भी नहीं और मैं थूक थूक चुकी हूँ तो मैं कभी जाने वाली भी नहीं हूँ। तो जैसे आप अब योगी महाराज जी ने क्या बोला था कि भैया आप अपने नाम का साइन बोर्ड लगा दो।
हुँ। हाँ, बिल्कुल।
अब जो, जो समुदाय जो मजहब आपके पास जाना चाहेगा वो जाएगा और नहीं जाना चाहेगा नहीं जाएगा, लेकिन आप ट्रांसपेरेंट तो रहो, आप क्लियर तो रहो, आपको क्लियर रहने में क्या प्रॉब्लम है?
हुँ। बिल्कुल।
पर इनको क्लियर रहना नहीं है। अब बात यहां से शुरू होती है, इनको क्लियर रहना नहीं, इनको हिंदू धर्म को के सेंटिमेंट को हर्ट करना होता है। और ये इस्लाम नहीं कह रहा है, ये इस्लाम नहीं कह रहा है। और हमारे भारत के मुसलमानों का ये ये एक बहुत बड़ा लूप होल बोलिए या ड्रॉबैक बोलिए या स्ट्रैटेजी में इन्वॉल्वमेंट बोलिए, जो ऐसे मुसलमानों के अरेस्ट होने के बावजूद, उनके भेद को खुलने के बावजूद, उनके हिजाब को खुलने के बावजूद इस्लाम से बॉयकॉट नहीं करते हैं।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें आपने देखा Nazia khan जी ने कैसे इन जिहादियों को एक्सपोज किया जो अब इतनी गिरी और नीच हरकत पे आ चुके हैं कि लोगों को जूस में अपना मूत मिलाकर पिला रहे हैं। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंपॉर्टेंट और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।